हेलो दोस्तों, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS। दोस्तों, STATE CIVIL SERVICES की अगर मैं बात करूं तो यूपीएससी CIVIL SERVICES के लिए प्रिपेयर कर रहा हर एस्पिरेंट STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम भी देता है। बट यहाँ पे क्या हम क्या देखते हैं कि जो CIVIL SERVICES के लिए प्रिपेयर कर रहे एस्पिरेंट होते हैं वो अन्य स्टेट्स के, अदर स्टेट्स के CIVIL SERVICES में जाने के लिए थोड़ा डरते हैं, ठीक है। तो वो सिर्फ अपना अपना स्टेट का CIVIL SERVICES ही देने का प्रेफर करते हैं। अपने अपने स्टेट का जो आ, CIVIL SERVICES का एग्जाम होता है, पीसीएस का एग्जाम होता है, वो उसको देना प्रेफर करते हैं। वो अदर स्टेट्स में जाने से डरते हैं। क्यों? As per the constitution Bharat के किसी भी राज्य का कोई भी एस्पिरेंट जो CIVIL SERVICES का एग्जाम देना चाहता है वो किसी दूसरे राज्य का, यानी कि किसी भी राज्य का STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम दे सकता है। चाहे मैं बात करूं असम अरुणाचल प्रदेश से राजस्थान गुजरात तक की, या फिर जम्मू एंड कश्मीर से तमिलनाडु आंध्र प्रदेश तक की अगर मैं बात करूं, आप किसी भी राज्य का एग्जाम दे सकते हैं। बट यहाँ पे एस्पिरेंट्स नहीं देते। क्यों? यहाँ पे थोड़ा सा क्या रहता है, एक पैटर्न का डिफरेंस रहता है। क्लियर? हर स्टेट के पीएससीएस में, हर स्टेट के पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा ऑर्गेनाइज किए गए CIVIL SERVICES EXAM के अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस रहते हैं। और जो मेन चीज़ आपको पढ़नी पड़ती है वो पढ़नी पड़ती है उस स्टेट की लैंग्वेज और उस स्टेट का जनरल नॉलेज। क्लियर? तो इसलिए स्टूडेंट यहाँ पे एग्जाम नहीं दे पाते। बट STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम क्रैक करना as per the UPSC exam काफ़ी ईजी रहता है। मैं कंपैरिजन CIVIL SERVICES से कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपकी हेल्प करने के लिए, आपकी हेल्प करने के लिए Abhipedia which is powered by Abhimanyu IAS, Abhimanyu IAS जो कि पिछले 22 सालों में 1500 से ज़्यादा सिलेक्शन दे चुका है in the civil services examination, that is in the state civil services और यूपीएससी CIVIL SERVICES, 1500 से ज़्यादा सिलेक्शन दे चुका है। तो अभिपीडिया आपके लिए लेके आया है एक combined state civil services exam preparation course which will help you to crack the state civil services exam of any state, of any state, जिसके अंदर जो आपका वेरिएशन रहता है बेसिकली जो स्टेट का, पर्टिकुलर स्टेट का जो आपका जीके का और जो लैंग्वेज का चेंज रहता है वो भी आपको कवर कराया जाएगा पर्टिकुलर स्टेट के लिए, आप जिस भी स्टेट में जाना चाहते हैं। तो ये ऑनलाइन रहेगा ये पूरा का पूरा कोर्स। इस कोर्स के बारे में अन्य बातें हम बाद में करेंगे, अंत में करेंगे। इससे पहले आज हम एक स्टेट के CIVIL SERVICES EXAM के बारे में जानेंगे, उसमें क्या क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कितनी वैकेंसीज लगभग आती हैं और क्या पेपर पैटर्न, क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहता है उसके बारे में जानेंगे। जी हाँ, आज हम जानने वाले हैं ODISHA CIVIL SERVICES के बारे में। ODISHA CIVIL SERVICES को आज के लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करेंगे। ODISHA CIVIL SERVICES जो कि ओडिशा पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा ऑर्गेनाइज करवाया जाता है, ओडिशा पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा इसको ऑब्जर्व किया जाता है, ODISHA CIVIL SERVICES.
तो उड़ीसा पब्लिक सर्विस कमीशन की अगर मैं बात करूं, ये जो है ये बनाया गया था फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1949 को इसको बनाया गया था। इससे पहले बिहार और उड़ीसा का ज्वाइंट होता था public service commission, but first of April 1949 को इसको अलग से बना दिया गया, इसको अलग से बना दिया गया, that is of Odisha public service commission. Clear. अब ये क्या करता है, ये ODISHA CIVIL SERVICES की और उड़ीसा के अंदर जो ग्रेड ए या ग्रुप ए या ग्रुप बी की रिक्रूटमेंट्स होती है उसको कंडक्ट करने का काम ये करता है उड़ीसा पब्लिक सर्विस कमीशन। अब लगभग कितनी वैकेंसीज आती हैं, अगर मैं बात करूं 2020-21 की, इससे पहले 2019-20, 18-19 में आया था, ठीक है, 2019 में आया था, उसके बाद ये 2020-21 392 वैकेंसीज यहाँ पे देखने को मिली, 392 वैकेंसीज। तो हर साल हर बार लगभग इतनी वैकेंसीज ही यहाँ पे देखने को मिलती हैं। तो एक बहुत अच्छा नंबर, एक बहुत अच्छी opportunity Odisha civil services. Age limit क्या रहता है as comparative to some states, बहुत सारी स्टेट्स में जो एज का क्राइटेरिया रहता है वो 35, 37 या 40 तक भी रहता है, बट ओडिशा के अंदर इस CIVIL SERVICES में जो एज लिमिट है वो 21 ईयर से 32 ईयर्स तक ही है। यानी कि आपकी जो आय है, आपकी यू सॉरी आय बोल रहा हूँ, आयु जो है, एज जो है वो कम से कम 21 वर्ष की और ज़्यादातर अधिकतम 32 वर्ष की हो सकती है। क्लियर, थर्टी और ट्वेंटी वन टू थर्टी टू। हाँ, अगर आपके पास कोई कैटेगरी है एस सी एस टी, ठीक है, तो आपको कुछ रिलैक्सेशन यहाँ पे मिल सकता है, अदरवाइज जनरल के लिए यही रहता है। नेक्स्ट बात करेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो विद्युत शिक्षिता योग्यता की अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो आपके पास एक ग्रेजुएशन का डिग्री होना चाहिए भारत की किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से। भारत की किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से आपके पास ग्रेजुएशन का डिग्री किया होना चाहिए। इसके अलावा ODISHA CIVIL SERVICES में एक और चीज़ का रिक्वायरमेंट होता है, वो होता है ओडिया लैंग्वेज। ओडिया लैंग्वेज आपने अपने स्कूल में, ठीक है, टेंथ हो या उससे भी उसके आसपास की परीक्षा में ओडिया लैंग्वेज पढ़ी हो, ओडिया लैंग्वेज पास आउट की हो, या फिर बाद में एक्स्ट्रा में या कहीं पे भी आपने ओडिया लैंग्वेज का कोई टेस्ट पास किया होना ज़रूरी है। ओडिया लैंग्वेज, क्योंकि ओडिशा में मैंने बताया आपको स्टेट का लैंग्वेज आता होना चाहिए, तो ओडिशा का ओडिया लैंग्वेज का टेस्ट आपको देना पड़ेगा अलग से, अगर आप ओडिशा से बिलोंग नहीं करते हैं तो। That is mandatory, that is mandatory. अब सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सिलेक्शन प्रोसेस में यहाँ पे आपके देख सकते हैं तीन चीज़ें रहती हैं। सबसे पहले प्रीलिम्स का एग्जाम होता है, फिर मेंस का एग्जाम होता है, देन जो स्टूडेंट्स जो एस्पिरेंट्स मेंस को क्रैक करते हैं they have to go for the personality test और इंटरव्यू, उनको ये देना पड़ता है। तो personality test, interview, mains written examination और प्रीलिम्स का एग्जाम। अब सबसे पहले प्रीलिम्स की बात करेंगे। प्रीलिम्स में यहाँ पे दो पेपर होते हैं, प्रीलिम्स में दो पेपर होते हैं, क्लियर। दोनों के दोनों पेपर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के रहेंगे, एमसीक्यूज आते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर है। सबसे पहले जनरल स्टडीज का पेपर होता है one, that is of 200 marks, 200 marks, 200 number का होता है, 100 क्वेश्चन आते हैं इसमें, इसमें आपको 100 क्वेश्चन आते हैं, 100 क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं, क्लियर। उसके बाद अगर मैं बात करूं जनरल स्टडीज 2 यहाँ पे दिया जाता है। अगर आप उड़ीसा का जो CIVIL SERVICES का ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखेंगे तो उसमें यहाँ पे जनरल स्टडीज 2 लिखा होता है, but this is the paper of aptitude. ये एप्टीट्यूड का पेपर होता है जनरली, ये जनरली एप्टीट्यूड का पेपर है, क्लियर। इसमें क्या आता है आपका सी सेट वाला सिलेबस, आपके आपका जनरल स्टडीज लिखा रहता है बट ये सी सेट वाला सिलेबस आता है इसमें, क्वांट, रीजनिंग, ये सब।
इंग्लिश हो गया। तो ये एप्टीट्यूड का आपका पेपर रहेगा, 200 नंबर का ये रहता है, 80 क्वेश्चन आते हैं इसमें, इसमें 80 क्वेश्चन आते हैं, इसमें आपको 80 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्लियर। आपका जो पेपर टू है एप्टीट्यूड वाला, as per the other states में भी अगर सी सेट होता है तो वो क्वालिफाइंग ही होता है, तो उसी तरह ODISHA CIVIL SERVICES के अंदर भी जो जनरल स्टडीज का पेपर टू है that is only on the qualifying nature, ये क्वालिफाइंग नेचर में है सिर्फ। क्लियर, यानी कि इसमें कैंडिडेट्स को कम से कम 33% मार्क्स लेके आने हैं अगर वो चाहते हैं कि वो फर्दर प्रोसेस में आगे बढ़ सके। ठीक है, आप जनरल स्टडीज के पेपर टू में कम से कम 33% नंबर लेके आओगे तभी आपका ये वाला पेपर इवेल्युएट किया जाएगा। क्लियर। और जनरल स्टडीज के पेपर वन के मार्क्स के अकॉर्डिंगली आप प्रीलिम्स में से मेंस के लिए सेलेक्ट किए जाएंगे। ठीक है, जो स्टूडेंट जनरल स्टडीज वन में अच्छा नंबर लेके आएंगे, अच्छे स्कोर करेंगे कट ऑफ के हिसाब से, वो मेंस के लिए शॉर्ट लिस्टेड किए जाएंगे। ठीक है, इसके मार्क्स काउंट नहीं होते, ये 33% आपको सिर्फ क्वालिफाइंग करना है। और जो प्रीलिम्स आपका रहता है दोनों पेपर मिला के, प्रीलिम्स जो है ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर में है। प्रीलिम्स भी, प्रीलिम्स के मार्क्स आपके फाइनल मेरिट में काउंट नहीं होते, यानी कि जो आपका फाइनल सिलेक्शन होगा उसमें प्रीलिम्स के मार्क्स काउंट नहीं होते, बट प्रीलिम्स आपको लेके जाएगा मेंस तक, आपको लेके जाएगा मेंस तक, ये बात का ध्यान रखिएगा। दोनों पेपर का ड्यूरेशन दो दो घंटे रहेगा, दो दो घंटे का रहता है। ओएमआर शीट पे आपको पेपर देना रहता है, ऑफलाइन रहेगा। क्लियर, इस बात का ध्यान रखिएगा। हाँ, नेगेटिव मार्किंग भी रहती है वन बाय फोर्थ की, वन बाय फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग भी आपको रहने वाली है, यानी कि पॉइंट टू फाइव यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी रहता है। तो इन चीज़ों का ध्यान आपको रख लेना है। क्लियर, अगर कोई डाउट हो तो you can write in the comment section. Next हम देखते हैं इसके बाद, इसके बाद हम मेंस की तरफ बढ़ेंगे। तो जिन्होंने प्रीलिम्स में अच्छा स्कोर किया पेपर वन में जनरल स्टडीज के और पेपर टू में 33% वो ले आए थे, तो उनको मेंस के लिए शॉर्ट लिस्टेड किया जाता है। तो अब मेंस रिटन एग्जामिनेशन का पैटर्न क्या रहता है, तो मेंस में कुछ कंपलसरी पेपर होते हैं, कुछ ऑप्शनल पेपर होते हैं। अब कंपलसरी पेपर ये पांच है, आप देखिएगा ये पांच कंपलसरी पेपर है, पांच कंपलसरी पेपर है 1400 मार्क्स के, आप देख सकते हैं। सबसे पहले ओडिया लैंग्वेज का पेपर है 300 नंबर का, ठीक है। उसके बाद इंग्लिश का पेपर है 300 नंबर का, उसके बाद इंग्लिश एसे का पेपर है 200 नंबर का। ये मैं आपको बता दूं, ये जो पहले दो पेपर आपने देखे हैं ओडिया लैंग्वेज का और इंग्लिश लैंग्वेज का, ये दोनों पेपर सिर्फ क्वालिफाइंग है, ये दोनों पेपर क्वालिफाइंग है। क्लियर, यानी कि इनके मार्क्स भी काउंट नहीं होंगे फाइनल सिलेक्शन में। बट इनमें ODISHA PUBLIC सर्विस कमीशन के द्वारा एक पर्टिकुलर कट ऑफ डिफाइन की जाएगी, क्वालिफाइंग कट ऑफ डिफाइन की जाएगी, उतना आपको लेना जरूरी होगा। उसके बाद बात करें इंग्लिश एसे है आपका 200 नंबर का, ये कंपलसरी है, काउंट होगा ये। उसके बाद जनरल स्टडीज वन जो है 300 नंबर का है, ये भी आपको देना है। उसके बाद जनरल स्टडीज टू जो है 300 नंबर का ये है। तो ये पांच पेपर आपके 1400 मार्क्स के, बट ये जो 600 नंबर है ये काउंट नहीं होता, ये सिर्फ क्वालिफाइंग है। तो ठीक है, 300 और 600 और दो 800 नंबर आपके ये हो गए यहाँ से। क्लियर, जो कि आपको मेंस तक आपको फर्दर मेरिट में लेके जाएंगे।
उसके बाद ऑप्शनल पेपर होते हैं चार, तीन सौ तीन सौ नंबर के चार पेपर, जिसमें आपको दो ऑप्शनल चूज करने हैं, आपको दो ऑप्शनल चूज करने हैं और हर एक ऑप्शनल के दो दो पेपर आपको देने हैं, आपको दो दो पेपर देने हैं। क्लियर? आपको दो ऑप्शनल चूज करने हैं और दोनों के दो दो पेपर आपको देने पड़ेंगे, ठीक है, दोनों के दो दो पेपर आपको देने पड़ेंगे। तो इस तरह से आपके पाँच पेपर पहले हमने देखे, चार पेपर ये हो गए, तो मेंस में आपके नौ पेपर हो जाते हैं, मेंस में आपके नौ पेपर हो जाते हैं। और ये चार आप देख रहे हैं, ये बारह सौ नंबर के हो गए क्योंकि तीन सौ नंबर का एक है। हर पेपर का, चाहे वो कंपलसरी पेपर है चाहे वो ऑप्शनल पेपर है, हर पेपर का जो ड्यूरेशन रहेगा वो तीन घंटे का रहेगा, वो तीन घंटे का रहेगा। हर पेपर तीन तीन घंटे का है, हर पेपर आपका तीन तीन घंटे का रहने वाला है। तो this is the main exam, exam pattern, ये आपका मेंस का एग्जाम का पैटर्न है, इस बात का ध्यान रखिएगा। This is the mains exam pattern. तो जो स्टूडेंट यहाँ पे मेंस को क्रैक करेंगे, ठीक है, और अभी ऑप्शनल की बात कर रहे हैं हम, तो ऑप्शनल में जैसा कि मैंने बताया कि दो सब्जेक्ट आपको ऑप्शनल चूज करने हैं और चार पेपर आपको उसके देने हैं। तो कौन कौन से ऑप्शनल के ऑप्शन क्या है आपके पास? तीस पेपर है आपके पास, तीस ऑप्शन आपके पास है, तीस में से आपको चूज कर लेना है, तीस में से आपको चूज कर लेना है। बट यहाँ पे इन्होंने कुछ कॉम्बिनेशन भी दिए हुए हैं कि आप ऐसे चूज नहीं कर सकते। ऐसे कैसे? जैसे कि हो सकता है कि आप लैंग्वेज ही चूज कर लो, हो सकता है जैसे मैंने एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग चूज कर लिया, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग चूज कर लिया, एक ही में मैं ऐसे कॉम्बिनेशन चूज नहीं कर सकता, मुझे एक सब्जेक्ट दूसरा लेना ही पड़ेगा। क्लियर? मुझे एक सब्जेक्ट दूसरा लेना ही पड़ेगा, ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। एंथ्रोपोलॉजी और सोशोलॉजी ये सारे मैं एक साथ नहीं ले सकता। उसके बाद एग्रीकल्चर वाले सिर्फ सब्जेक्ट नहीं ले सकता, ये सारी चीज़ें, सिर्फ लैंग्वेजेस ही नहीं ले सकता, ये सारे आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें नहीं कर सकता। तो इस हिसाब से इन्होंने कुछ कॉम्बिनेशन दिए हुए हैं नोटिफिकेशन के अंदर, वो आप नहीं चूज़ कर सकते, ठीक है। आपको डिफरेंट डिफरेंट फील्ड के सब्जेक्ट चेंज करना, चूज़ करने पड़ेंगे, सेम फील्ड के सब्जेक्ट आप चूज़ नहीं कर सकते ऑप्शनल में, ऑप्शनल के लिए। तो दो ऑप्शनल चूज करने हैं, चार पेपर आपको उनके देने हैं। उसके बाद अगर आप मेंस को अच्छे लेवल पे कर पाते हो और मेंस को क्रैक करते हैं तो then you have to appear in the personality test और इंटरव्यू, जो कि ढाई सौ नंबर का रहता है, जो कि टू फिफ्टी मार्क्स का होने वाला है, विच विल, जिसकी जो वेटेज है वो टू फिफ्टी मार्क्स की है। टू फिफ्टी मार्क्स में से आपको अच्छा स्कोर करना है और पर्सनैलिटी टेस्ट का और मेंस का आपका मिला के जो स्कोर आएगा उसमें से आपकी फाइनल मेरिट बनाई जाएगी। देन आप रिक्रूट किए जाओगे, देन आप रिक्रूट किए जाओगे। तो this is the pattern and eligibility criteria हमने जाना, पैटर्न जाना, that is of the Odisha civil services, Odisha civil services. तो if you want to become civil servant और ODISHA CIVIL SERVICES में आप अपना करियर बनाना चाहते हैं, तो इसलिए तो आपकी हेल्प करने के लिए इन एग्जाम्स, इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए, आपकी हेल्प करने के लिए ABHIMANU IAS आपके लिए लेके आया है एक combined state civil services exam preparation course, a combined state civil services exam preparation course. This course will definitely help you to crack the state civil services exam of any state, because Abhimanyu has experienced, क्यों, क्योंकि अभिमन्यु पिछले बाईस सालों से पंद्रह सौ से ज़्यादा सिलेक्शन दे चुका है in the field of civil services. तो आप देख सकते हैं, चेकआउट कीजिए अभिमन्यु के कोर्सेज को, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। And there is a Demo course also, you can book your demo, you can book your demo and or free trial, that is a 20 days free trial available with the Abhimanyu IAS. This course, this uh, the duration of this course is 6 month, that is a state civil services exam course, जिसमें आपको CSAT, ठीक है, CSAT हुआ, प्रीलिम्स, मेंस, जनरल स्टडीज पूरा का पूरा कवर करवाया जाएगा अलॉन्ग विद द स्टेट, आपको पूरा का पूरा कवर करवाया जाएगा। तो अभी हमारा जो module course of demo history ongoing है, demo demo module course of modern history ongoing है, demo module course of modern history हमारा ऑनगोइंग है। तो आज ही अपना डेमो बुक कीजिए and join the toppers league of Abhimanyu IAS, क्योंकि आप भी बन सकते हैं एक civil servant. The link is in the description, link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And for the more updates, for the more updates channel को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है, बेल आइकन दबाना नहीं भूलना है, ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहें। तो register yourself now. Thank you so much.